मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने Shimla में जल जीवन मिशन की समीक्षा के लिए आयोजित बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि केंद्र सरकार द्वारा आरंभ जल जीवन मिशन का उद्देश्य न केवल सभी घरों को नल के माध्यम से स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाना है, बल्कि स्थानीय जल स्रोतों के उचित प्रबंधन को बढ़ावा देना भी है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि राज्य में जल जीवन मिशन के शुभारंभ के समय प्रदेश के लगभग सत्तावन प्रतिशत घरों को कवर किया जा चुका था। उन्होंने कहा कि योजना का फोकस पेयजल आपूर्ति लाइनों के आधारभूत ढांचे को मजबूत करके 31 अगस्त 2022 तक सभी सोलह लाख अड़सठ हजार पाँच सौ तेईस घरों में नल के माध्यम से पेयजल उपलब्ध करवाना है। उन्होंने कहा कि 1 अप्रैल 2020 तक लगभग सात लाख सैंतालीस हजार सात सौ चौरानवे घरों को घरेलू नल कनेक्शन दिए गए हैं और इस वित्तीय वर्ष के दौरान दो लाख चौवालीस हजार तीन सौ इक्यावन घरों को पानी के कनेक्शन उपलब्ध करवाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि जल जीवन मिशन के तहत राज्य को वर्ष 2019-20 के दौरान दो सौ अट्ठाईस दशमलव छह सात करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं। उन्होंने कहा कि जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए प्रदेश को 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 तक 1710 करोड़ रुपए, 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2022 तक 1531 करोड़ रुपए के अलावा 1 अप्रैल 2022 से 31 अगस्त 2022 तक एक करोड़ तीस लाख रुपए की आवश्यकता है ताकि निर्धारित लक्ष्यों को समय पर प्राप्त किया जा सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्ष 2019-20 से पहले 123 योजनाओं के लिए 130.32 करोड़ रुपए दिए गए हैं, जबकि 838.9 करोड़ रुपए की 223 योजनाएं 2019-20 के दौरान 15 मार्च 2020 तक अवार्ड की गई हैं। उन्होंने कहा कि तीन सौ बानवे दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए की इकसठ योजनाओं के लिए टेंडर प्रक्रिया चल रही है। उन्होंने कहा कि लगभग 1000 करोड़ रुपए की लागत वाली 306 योजनाओं की डीपीआर तैयार की जा रही है। जयराम ठाकुर ने कहा कि इस योजना के शुरू होने के बाद राज्य में घरों के नल कनेक्शन का दायरा छप्पन दशमलव दो सात प्रतिशत से बढ़कर अड़सठ दशमलव दो दो प्रतिशत हो गया है, जिसमें ग्यारह दशमलव नौ पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, जो राष्ट्रीय औसत की तुलना में तीन दशमलव छह तीन प्रतिशत अधिक है। इस मौके पर जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर ने मुख्यमंत्री को अवगत करवाया कि घरेलू नल कनेक्शन तीन स्तर पर दिए जाएंगे, जिसमें रसोई घर, स्नान और कपड़े धोने के लिए और शौचालय शामिल हैं। उन्होंने कहा कि घरेलू नल कनेक्शन लगाने के लिए लाभार्थियों से केवल सौ रुपये का योगदान लिया जाएगा। जल शक्ति विभाग के सचिव डॉक्टर आर एन बत्ता ने जल जीवन मिशन के बारे में विस्तृत जानकारी दी। Bureau report, city channel, Shimla.